Hello everyone, welcome to Teaching Online. इस video में हम क्वाड्रिलेटरल्स चैप्टर का एक्सरसाइज नंबर 8.1 का QUESTION:7 देखेंगे। सो क्वेश्चन है कि A B C D is a rhombus. ये हमें बता रखा है कि जो हमें ए बी सी डी दिया है ये एक रोम्बस है। Show that diagonal A C bisect angle A. ये जो डायगोनल ए सी है ये एंगल ए को बाइसेक्ट करती है और एंगल सी को भी बाइसेक्ट करती है। And, और ये जो दूसरी डायगोनल है कौन सी, बी डी, ये एंगल बी को भी बाइसेक्ट करती है। बाइसेक्ट करने का क्या मतलब, एंगल बी को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करती है, ठीक है, और एंगल डी को भी बाइसेक्ट करती है। तो हम स्टार्ट करते हैं। तो हमें दोनों डायगोनल्स के बारे में बताना है। तो सबसे पहले हम ये बी डी वाला करते हैं ऐसे। तो मैंने यहाँ पे इस फिगर को, इस रोम्बस को टू, अ, ट्राइंगल्स में स्प्लिट कर लिया है। यहाँ पे आप देख रहे हो B C D triangle and B D A, ये बी सी डी ट्राइंगल है और ये बी डी ए। ये दो पार्ट्स में, अ, ट्राइंगल्स को ऐसे हॉरिजॉन्टली हमने यहाँ, अ, हॉरिजॉन्टली नहीं, बीच में से दोनों को सेपरेट कर लिया है। अब हमें इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है। कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करने से क्या होगा, हम इन दोनों को इक्वल बता सकते हैं बाय सीपीसीटी। अब हम स्टार्ट करते हैं। C D is equals to D A. Now ये जो सी डी है ये डी ए के इक्वल है। कैसे? क्योंकि रोम्बस की सारी साइड्स इक्वल होती है और ये हमें यहाँ पे बोल रखा है कि रोम्बस कोई पैरेललोग्राम, यहाँ पे ए बी सी डी कोई पैरेललोग्राम नहीं, रोम्बस है। तो हो गई इसकी सारी साइड इक्वल, तो इसका मतलब C D is equals to D A and C B is equals to B A और C B is equals to B A, ये भी गिवन है। और जो डी बी है, ये जो बीच की लाइन है, ये है कॉमन। तो हमने बाय एस एस कॉन्ग्रुएंसी हमने ये प्रूफ कर दिया है ट्राइंगल को कॉन्ग्रुएंट। अब हम इन ट्राइंगल्स के जो एंगल है उनका नेम रख लेते हैं। सो, यहाँ पे जो एंगल डी था इसको मैंने एंगल 1 एंड एंगल 2 में डिवाइड कर दिया है और जो एंगल, अ, बी था उसको एंगल 3 और एंगल 4 में डिवाइड कर दिया है। तो अब मैं बाय सीपीसीटी ये बोल सकती हूँ कि angle 1 is equals to angle 2, क्योंकि मैंने इन दोनों ट्राइंगल्स को, इन दोनों ट्राइंगल्स को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दिया है, और angle 3 is equals to angle 4। तो so B D bisect angle D as well as angle B. हमने ये वाली चीज क्लियर कर दी। अब सेम हम इन दोनों ट्राइंगल को इस तरीके से स्प्लिट करके ये दोनों angles congruent, uh, equal bisect proof करेंगे।
अब हम क्या करेंगे, पहले हमारे पास जो रोम्बस था उसको हमने इस तरीके से टू सेपरेट ट्राइंगल्स में डिवाइड किया था। इस बार हम अपने स्क्वायर को कुछ इस तरीके से टू सेपरेट ट्राइंगल्स में डिवाइड करेंगे। हमने कर दिया। कौन कौन से ट्राइंगल्स मिले? A D C and A C B, A D C and A C B. अब इसको कॉन्ग्रुएंट प्रूव करने के लिए ये सारी चीजें चाहिए। A D is equals to A B, ये जो ए डी है ये ए बी के इक्वल है। ये हमको पता है कि रोम्बस की सारी साइड इक्वल है, तो आप गिवन भी लिख सकते हो क्योंकि क्वेश्चन में बता रखा है कि A B C D is a rhombus. D C is equals to C B, जो डी सी है ये सी बी के इक्वल है, और जो बीच में ए सी आ रही है ये क्या है, कॉमन है। इससे हम एस एस कॉन्ग्रुएंसी से हम ये बता सकते हैं कि जो ये दोनों ट्राइंगल्स हैं ये आपस में कॉन्ग्रुएंट है। और अगर कॉन्ग्रुएंट है तो हमने क्यों कॉन्ग्रुएंट प्रूव करा है, क्योंकि हमें कुछ ना कुछ सीपीसीटी से प्रूव करना था। तो हम ये बोल सकते हैं कि जो एंगल ए है, एंगल ए मतलब एंगल 5 और एंगल 6 ये दोनों आपस में इक्वल हैं, और एंगल 7 और एंगल 8 आपस में इक्वल है। एंगल 5 और एंगल सिक्स क्या, सिक्स क्या बना रहा है, एंगल ए बना रहा है, और एंगल 7 और एंगल 8 क्या बना रहा है, सी बना रहा है। तो B D bisect angle C as well as angle A. तो यहाँ पे हमने पीछे दोनों देख लिया कि ए सी कैसे बाइसेक्ट कर रही है एंगल ए और एंगल सी को, और बी डी कैसे बाइसेक्ट कर रही है एंगल बी और एंगल डी को। सो, इस video में हमने ये क्वेश्चन देखा, मिलेंगे नेक्स्ट video में। Thank you very much.